दोस्तों, एक चैनल पर जब imamulhaq से पूछा गया कि आपके घर वाले आपका मैच ग्राउंड पर देखने क्यों नहीं आते, तो इमाम ने जवाब दिया कि जब ग्राउंड में खेलता हूं तो मुझे लोग parchi parchi कहकर बुलाते हैं, इसलिए मेरे घर वाले ये सुनना पसंद नहीं करते और यह सब सुनने से मुझे बहुत ज्यादा परेशानी होती है। इमाम ने बताया कि उनके माता-पिता उन्हें खेलते देखने के लिए stadium क्यों नहीं जाते। इमाम का वनडे डेब्यू भाई भतीजावाद के आरोपों के कारण खराब हो गया था, क्योंकि उनके चाचा पाकिस्तान के दिग्गज Inzamam-ul-Haq ने चयन पैनल का नेतृत्व किया था। इमाम ने अबू धाबी में श्रीलंका के खिलाफ पहली बार 100 रन बनाकर अपने आलोचकों को तुरंत चुप करा दिया। 4 शतक तक पहुंचने में उन्हें 9 वनडे लगे। उनतालीस मैचों के बाद उनके करियर में 9 शतकों के साथ एक की औसत से 2719 रन हैं। मेरे माता-पिता मुझे खेलते हुए देखना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने मुझे एक बार भी किसी आयोजन स्थल पर खेलते हुए नहीं देखा है। यहां तक कि मैं भी उन्हें नहीं चाहता। मैं नहीं चाहता कि जब मैं सीमा पर क्षेत्र रक्षण कर रहा हूं तो मेरी मां किसी को parchi कहते हुए सुने। पहली बार मेरी बहन ने मुझे खेलते हुए 2022 में देखा था, जब West Indies वनडे और England एक Test मैच दोनों Multan में खेले थे। तब तक मैं टीम का एक वरिष्ठ सदस्य था। यह तथ्य कि मेरा परिवार मैचों में शामिल नहीं हो सका, मेरे लिए मानसिक यातना थी।